सब्सक्राइब कीज़े कुक विद लुबना को और बेल आइकन को दबाईए ताकि मेरी कोई भी लेटेस वीडियो आपसे मिस ना होगा स्लाम लेकुम आज हम चीजबॉल बनाएंगे रहाँ और इसको शाम में बनाएं अफ्तार में बहुत है बच्चो के राटे के लिए त्यूसित अकाभा कि अबाल क DOUश्क पाख करते वंतन ही चीजबॉल सबस्क्रास होगा थी बनाने के लिए नहीं 2 चीजबूल नानी और फिर चेकिन को अवाइड कर सकते हैं आप सेम चीज़ बॉल्स सिर्फ आलू के साथ बना सकते हैं ये भी बहुत ही टेस्टी बन कर तयार होती है एक स्मॉल साइज की शिमला मिर्च को बारी काट लिया है दो से तीन टेबिल स्पून हरा धनिया लेंगे तीन से चार हरी मिर्च को दरदरा सा मैंने पीस लिया है एक टी स्पून कुटी भी लाल मिर्च लिए और एक टी स्पून नमक लिए ये दोनों आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं एक टी स्पून काली मिर्ष्ट का पौडर और एक टी स्पून जीरा पौडर लिया है और एक टी स्पून औरेगैनो लिया है यह आपके पास है तो आड़ करें वनना इसकिप करते हैं एक टेबर स्पून यहाँ पर मैंने एक कौन फ्लोर लिया है आप इसकी जगा अरा रोड भी ले सकते हैं और एक टेबर इस्पूर नीबू कर रस लिया है तीन से चार मैंने ये चीज स्लाइसेज लिया है आप इसकी जगा मोजरिला चीज या फिर प्रोसेस चीज का भी इस्तमाल कर सकते हैं और इसकी कोटिंग के लिए यहाँ पर मैंने कुछ समान लिया हुआ है इसमें मैंने ये ब्रेट क्रम्स ले वे हैं ब्रेट क्रम्स आप या तो ब्रेट को धूप में सुखा कर मिक्सी में पीश लें या फिर माइक्रो आवन में भी आप इसको सुखा कर पीश सकते हैं कर देंगे और हरदनिया डालेंगे बारिक काणटीवी Sumla Minch डालेंगेiste कॉंठ सब्सक्रीट, कुछिए बहूँ चाहां मेरा नहीं करना दिनीन हुट तक प्रेशिक थे हिंद। अब हम इसकी बोछ त्यार करेंगें हम अपने हातों पर थोड़ता अपलाए कर लेंगे और इसमें से एक portion लेकर इसकी एक बॉल बनाएंगे फिर इसको थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे और इसके बीच में हम यह चीज रख देंगे चीज को मैंने छोटे-छोटे स्लाइसेस में कट कर लिया था और इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे यहां पर मैं थोड़ी सी बड़ी बॉल बना रही हूं आप मीडियम साइस की बॉल या फिर स्मॉल साइस की बॉल भी बना सकते हैं अब हम इसको मैदे में कोट करेंगे पहले कॉन फ्लोर को मैं थोड़ा सा चला लूँगी क्योंकि कॉन फ्लोर पानी में नीचे बैट गया है अब हम इस ball को corn floor के mixture में dip करेंगे और फिर bread crumbs में इसको dip कर लेंगे अच्छे से थोड़ा सा round shape देंगे और ये हमारी इस तरह से ball बन करते ही आ रहे इस तरह से हम बागी की balls भी ready कर लेंगे अब हम medium heat पर तेल को गरम करेंगे और फिर gassy flame को low to medium कर देंगे और low to medium flame पर हम अपनी balls को उलट पलट कर golden होने तक fry करेंगे एक मिट के बाद हम इसके side को change करेंगे इसको पलटने के लिए अगर fork की मदद लेंगे तो जादा better है ये तूटेंगी नहीं और इसी तरह से हम उलट पलट कर हर तरफ से इनको golden होने तक fry कर लेंगे ये देखिए दो से तीन मिट में उलट पलट कर हमने इनको golden होने तक fry कर लिया है अब हम इनको एक absorbent paper पर निकाल लेंगे आप देख सकते हैं ये बाहर से कितनी क्रिस्पी बनी ही है हमारी cheese balls और अंदर से बहुत ही चीज़ी है और ये देखिए हमारी cheese बहुत अच्छे से melt भी होगी है जरूर से आप इस recipe को try कीज़े ये बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आती है और आप इसको serve कीज़े अपनी पसंद की किसी भी डिप के साथ और recipe अच्छी लगिए तो इसको like कीज़े, share कीज़े और मेरे चैनल को one time subscribe कीज़े Thank you so much for watching my video